दोस्तों, आज मैं bogan beliya के बारे में कुछ बताऊंगी आप लोगों को और कैसे ज़्यादा ब्लूमिंग करती है। मेरे पास कई तरह की bogan beliya लगी है, शायद पाँच पाँच या छः तरह के bogan beliya मेरे पास लगी हुई है और लो मेंटेनेंस में कोई ज़्यादा इसकी केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। फ्रेंड्स तो आप सभी लोगों का स्वागत है maa creativekitchengarden में मेरे यूट्यूब परिवार को। तो फ्रेंड्स, मेरे साथ अंत तक बने रहें, कोई ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है फ्रेंड्स। तो ये जो है इतनी सुंदर bogan beliya है, अपने लीव्स भी इतने इसमें सुंदर सुंदर हैं फ्रेंड्स कि जब इसमें फ्लावरिंग नहीं होती तो भी अच्छी लगती। और ये वाइट कलर की bogan beliya तो अपना एक नया समा बांधे हुए है। और फ्रेंड्स, ये जब इसमें bogan beliya देखिए, इसमें लीव्स कितने सुंदर लग रहे हैं फ्रेंड्स ये। और bogan beliya में एक ख़ास बात और होती है फ्रेंड्स कि जब स्टार्टिंग में फूल निकलते हैं तो अलग तरह के होते हैं, फिर बाद में थोड़ा थोड़ा करके कलर चेंज करते रहते हैं फ्रेंड्स। तो ये जो है bogan beliya मुश्किल से इसमें, क्योंकि रोड साइड में भी आप लोगों ने देखा होगा, रोड साइड में कोई ज़्यादा इसमें केयर नहीं होती है, लेकिन बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये bogan beliya जो है ना इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ना ज़्यादा इसमें पानी देने की आवश्यकता पड़ती है। ये फ्रेंड्स देखिए, मैंने अभी इतना बहुत बड़ा प्लांट है कि इसको अभी मैंने रिपोर्ट किया, रिपोर्ट का वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि इसको दूसरे गमले से इस तरफ ट्रांसफ़र करके ले आई हूँ। तो मैंने जड़ों को इसमें काट दिया। देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी सुंदर इसमें कलर, ये bogan beliya को अभी लगाना है तो अभी फ़िलहाल में ही मैंने लेकर के आई हूँ और कुछ मैंने कटिंग से bogan beliya तैयार किया है फ्रेंड्स। तो बहुत सुंदर सी bogan beliya है। और ये जो bogan beliya है फ्रेंड्स, मैंने माली के कहने से, माली माली कहने लगे भैया दीदी ये आप bogan beliya को एक ले जाइए, तो उसको मैं अभी बाद में दिखाऊंगी। और ये देखिए साहब, ये हमारे एडेनियम है। एडेनियम को मैं बहुत लोगों से, एडेनियम मुझे बहुत पसंद है, पसंद तो मुझे सारे ही प्लांट हैं, लेकिन एडेनियम अलग से है। एडेनियम में भी कोई केयर नहीं करनी पड़ती है। तो इनमें भी मुझे लग रहा है जो ग्राफ्टेड है कि शायद इनमें भी सीड्स निकल आएँ, और ये इनमें तो निकले ही हुए हैं जो देसी के हैं। तो इसको मैं समय समय से ज़रूर इसका अपडेट दूंगी कि कैसे फूल गिरने ना दें, किस तरह से क्या केयर करें जो फूल इनके गिरने ना पाएँ, क्योंकि ये रुई के तरीके होते हैं तो उड़ जाते हैं बहुत जल्दी।
तो इसके बारे में मैं बताऊंगी फ्रेंड्स, कभी ऑनलाइन के ख़रीदने करने, ख़रीद करने की ज़रूरत ना करें, क्योंकि जो ऑनलाइन भी बहुत चीज़ें ऐसी बताते हैं कि इसमें कैप लगा दीजिए तो इसके सीड्स उड़ेंगे नहीं। तो फ्रेंड्स उसके बारे में मैं ज़रूर बताऊंगी। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हों या मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करें। फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी सी फ्लावरिंग हो रही है। आज तेईस नवंबर हो गया है और ये मैंने मई में कटिंग से लगाए हुए थे फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितनी सुंदर सुंदर सी ब्लूमिंग हो रही है। तो इसमें मैं क्या करती हूँ, समय से कभी-कभी नीम की खली को लिक्विड बना करके इसमें डाल देती हूँ। तो नीम की खली से ये होता है फ्रेंड्स, और फंगीसाइड मिला करके, तो उससे ये होता है एडेनियम में, और वही मैं इसमें करती हूँ बोगनबेलिया में। तो ये प्लांट्स में ये होता है फ्रेंड्स कि कभी कीड़े नहीं लगते। और ये तो अलग हट करके फ्रेंड्स, ये देखिए फूल कितना सुंदर है। ये तो गार्डन में बिल्कुल बोगनबेलिया बिल्कुल अलग हटके, ये मैं माली भैया के कहने से लेकर के आई थी कि दीदी आप ये ले जाइए, तो मैं यही फूल पौधे को लेकर के आई थी। तब उस समय फ्लावरिंग नहीं हो रही थी, लेकिन मैं विश्वास में लेकर के आई थी, वो विश्वास वाले व्यक्ति हैं भी। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye, take care, happy gardening.